Hello guys, welcome to the accounting class. आज की वीडियो में हम लोग Issue of Right Shares पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या है। Right issue का मतलब क्या होता है पहले समझते हैं। Right issue means offering shares to existing equity shareholder. देखिए, कंपनी अपने share capital को अगर बढ़ाना चाहती है तो उसे नए शेयर इशू करने पड़ेंगे, लेकिन ऐसे केस में कंपनी को पहले उन लोगों को शेयर देना पड़ता है जो उसके ऑलरेडी शेयर होल्डर हैं। यानी नए लोगों को शेयर ऑफर करने से पहले कंपनी को अपने ही एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को शेयर देना पड़ता है, उनको ऑफर करना पड़ता है अगर कंपनी अपनी share capital बढ़ाना चाहती है, अपनी सब्सक्राइब capital बढ़ाना चाहती है। ऐसा नहीं हो सकता है कि कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हों और उनके रहने के बावजूद कंपनी नए लोगों को इनवाइट करे शेयर खरीदने के लिए, नए लोगों को ऑफर करे शेयर खरीदने के लिए, ऐसा नहीं हो सकता। तो कंपनी को पहले अपने ही एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर जो उसके हैं उनको ऑफर करना पड़ता है शेयर्स को। अगर वो मना कर देते हैं तब जाकर कंपनी किसी और को वो ऑफर कर सकती है। तो पहले ही अपने शेयर होल्डर को ऑफर करना right issue कहलाता है। अब इस पे कुछ बातें हैं जो हम लोग देख लेते हैं। Where at any time company having a share proposes to increase its subscribed capital by issuing further shares, such shares shall be offered. अब हमें ये देखना है कि जब कभी कंपनी अपनी share capital को बढ़ाना चाहती है, अपनी सब्सक्राइब capital को इंक्रीज करना चाहती है, तो ऐसे में उसे शेयर्स को ऑफर करना चाहिए, लेकिन किनको ऑफर करना चाहिए ये सारी बातें हमें देखनी है। पहली बात, इसका फर्स्ट सब क्लॉज है to person who at the date of the offer are holders of equity shareholders, यानी उन लोगों को पहले उसे ऑफर करना चाहिए कि जो ऑफर की डेट पर इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं उस कंपनी के। कैसे ऑफर करेगी? By sending a letter of offer subject to the following condition. उनको एक ऑफर लेटर भेजेगी कंपनी और उस ऑफर की कुछ कंडीशन होगी जो आगे बताई गई है। इसके अंदर पहला पॉइंट या पहली condition, the offer shall be made by notice specifying the number of shares. Offer के अंदर कितने शेयर ऑफर किए जा रहे हैं ये लिखा होगा, उनकी संख्या लिखी होगी। And limiting a time not being less than 15 days and not exceeding 30 days. और ये जो ऑफर करेगी कंपनी उसके लिए जिनको ऑफर करेगी कम से कम 15 दिन का समय देगी, 15 दिन का टाइम उसे कम से कम देना पड़ेगा इस ऑफर पर उनको सोचने विचारने के लिए, कम से कम 15 दिन, और ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिन का समय दे सकती है। यानी कंपनी 15 दिन से कम का टाइम नहीं देगी कभी भी जब उनको ऑफर करेगी। 11 दिन, 10 दिन, 8 दिन, 9 दिन, 13 दिन, 14 दिन का नहीं देगी, कम से कम 15 दिन, 15 से ज़्यादा दे सकती है, 16 दिन, 18 दिन, 20, 25 दिन, यहाँ तक कि 30 दिन भी दे सकती है, लेकिन 30 दिन से ज़्यादा का टाइम उनको नहीं देगी। तो ये बात समझ लीजिए, कंपनी जो ऑफर करेगी उसके लिए जिनको ऑफर करेगी कम से कम 15 और ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिन देगी। और ये दिन कहाँ से काउंट होगा? From the date of the offer. जिस डेट को ऑफर किया जाएगा उस डेट से ये दिन काउंट करना शुरू होगा। If offer not accepted shall be deemed to have declined. अगर इतने दिनों में जो उसने टाइम दिया है 15 से 30 दिन का पे बीच का, उतने दिनों में अगर ऑफर एक्सेप्ट नहीं हुआ जिनको ऑफर किया गया था, तो ये माना जाएगा कि ऑफर को डिक्लाइन कर दिया गया है, ऑफर को इनकार कर दिया गया है, अस्वीकृत कर दिया गया है। दूसरा clause, unless the articles of company otherwise provide, the offer aforesaid shall be deemed to include a right exercisable by the person concerned to renounce the offers to him or any of them in favor of any other person. क्या कहा जा रहा है कि अगर कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में कोई और बात न लिखी हो तो ये माना जाता है कि जिसको ऑफर किया जा रहा है उसको ये अधिकार है। कौन सा अधिकार है? कि वो अपने इस शेयर्स को किसी और को रिनाउंस कर दे, यानी किसी और को प्रपोज कर दे। जैसे मान लीजिए मिस्टर एक्स कंपनी के शेयर होल्डर हैं, कंपनी ने मिस्टर एक्स को ऑफर किया राइट शेयर कि भाई आप शेयर होल्डर हैं, आप शेयर ले लीजिए, लेकिन मिस्टर एक्स को नहीं चाहिए शेयर, तो मिस्टर एक्स अपने उस अधिकार का प्रयोग करेंगे। कौन सा अधिकार? कि मिस्टर एक्स अपने किसी जानने वाले को, अपने किसी दोस्त को, अपने रिश्तेदार को, जिसको वो समझते हैं, वो ऑफर जो कंपनी ने उन्हें दिया मिस्टर एक्स को, मिस्टर एक्स किसी और के फेवर में उस ऑफर को रिनाउंस कर सकते हैं। ये अधिकार उस शेयर होल्डर को होगा। वही लिखा हुआ है कि any of them in favour of any other person, किसी और पर्सन को वो अधिकार रिनाउंस किया जा सकता है। ये बात अंडरस्टूड होती है। अगर से कंपनी के आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में इसके खिलाफ कोई बात ना लिखी हो तो ये अंडरस्टूड बात है, ये कॉमन बात है, ये माना जाता है कि हमेशा ऐसा अधिकार उस शेयर होल्डर को है कि वो किसी और के फेवर में अपने इस ऑफर को रिनाउंस कर दे, स्थानांतरित कर दे, ट्रांसफर कर दे, जो भी वर्ड आप इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं। And notice referred to in clause 1 shall contain a statement about this. और इसके बारे में ये जो रिनाउंस करने वाला राइट है, इसके बारे में जो पहला वाला क्लॉज बताया उसमें जो नोटिस होती है उस नोटिस में लिखा जा सकता है। तीसरा क्लॉज क्या है इसमें, after the expiry of the time specified in the notice aforesaid. अभी मैंने बताया कि कंपनी एक नोटिस देगी, उस नोटिस में टाइम मेंशन होगा। कितना दिन मेंशन होगा? मैंने बताया कि 15 दिन कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिन। तो जो भी कंपनी 15 से 30 दिन के बीच में टाइम दी होगी उसी, उसी की बात की जा रही है कि जो टाइम स्पेसिफाइड है। मान लेते हैं कंपनी ने 25 दिन का टाइम दिया था, ठीक है, तो 25 दिन का टाइम जब एक्सपायर हो जाएगा या 25 दिन के पहले ही और on receipt of earlier intimation from the person, या 25 दिन के पहले ही वो पर्सन जिसको ये ऑफर दिया गया था वो आकर कहे कि मुझे ऑफर एक्सेप्ट नहीं है, वो डिक्लाइन कर देता है ऑफर, तब क्या होगा? The shares offered the board of directors may dispose of them in such manner which is not advantageous to the shareholders and the company. तो कंपनी क्या करेगी फिर उन शेयर को इस तरीके से डिस्पोज ऑफ कर देगी कि वो ना तो शेयर होल्डर्स के लिए नुकसानदेह हो, हानिकारक हो, ना ही कंपनी के लिए नुकसानदेह हो या हानिकारक हो। तो यहाँ पर सीधी सी बात यह है कि कंपनी पहले ऑफर करेगी, जब ऑफर की डेट बीत जाए या ऑफर की डेट के पहले ही जिसको ऑफर किया था उसने इन्फॉर्मे-, इंफॉर्मेशन दे दिया हो, वो आकर के बता दे, यहाँ इंटीमेशन वर्ड लिखा हुआ है कि वो आकर के बता दे कि भाई हमें आपका ऑफर नहीं चाहिए, मुझे शेयर नहीं चाहिए, और वो किसी दूसरे को भी वो प्रपोज नहीं कर रहा हो, रिनाउंस नहीं कर रहा हो, तो ऐसे में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स फिर उस शेयर को डिस्पोज करेंगे। अब वो उनकी मर्जी होगी उस शेयर के साथ वो क्या करेंगे, लेकिन जो भी करेंगे वो किसी भी तरह से शेयर होल्डर्स के लिए या कंपनी के लिए हानिकारक या डिसएडवांटेजियस नहीं होना चाहिए। अब पहले का बी क्लॉज देखते हैं। ये तो सारी बातें रही कि कंपनी किसको ऑफर करेगी, एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को। अगर इसके अलावा कंपनी चाहे तो वो एम्प्लॉइज को भी ऑफर कर सकती है। To employees under a scheme of employees stock option, company अपने एम्प्लॉइज को एम्प्लॉइज स्टॉक ऑप्शन देती है, जिसमें कि एम्प्लॉइज को ये एक ऑप्शन मिलता है कि वो कंपनी के शेयर को खरीद सकते हैं। तो ऐसे एम्प्लॉइज के लिए भी ये ऑफर हो सकता है, subject to special resolution pass by company. Yes, लेकिन ऐसा ऑफर देने के लिए कंपनी को एक स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। कंपनी की एनुअल जनरल मीटिंग होती है, उसमें किसी बात को पास कराने के लिए दो तरह से रेजोल्यूशन होता है जिसको प्रस्ताव कहते हैं। एक होता है ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और एक होता है स्पेशल रेजोल्यूशन। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर कंपनी चाहती है कि वो अपने एम्प्लॉइज़ को ऐसा शेयर दे दे एम्प्लॉइज स्टॉक ऑप्शन के केस में, तो कंपनी को स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा and subject to such condition as may be prescribed, या वो सारी कंडीशन उसमें बतानी पड़ेगी कि किस कंडीशन में इसको एम्प्लॉइज को दिया जा रहा है। इसके बाद अब नेक्स्ट है टू एनी पर्सन। अब एम्प्लॉइज के अलावा भी कोई और पर्सन हो सकते हैं। देखिए पहली बात क्या होती, पहले में हमने बताया पहले ए में कि वो शेयर होल्डर्स को देना पड़ेगा। जब शेयर होल्डर्स की बात पूरी हो गई तो हमने आपको वन बी में बताया कि एम्प्लॉइज को दिया जा सकता है स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके, और अगर एम्प्लॉइज को भी नहीं दिया जा सकता है तो वन सी में बताया गया to any person if it is authorised by special resolution. अब एम्प्लॉई भी नहीं है, वो शेयर होल्डर भी नहीं है, वो कोई भी पर्सन हो सकता है। अगर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके उसको ऑथराइज कर दिया जाए तो किसी भी पर्सन को ऐसा शेयर दिया जा सकता है, whether or not those person included in clause A and B, यानी ऊपर ए और बी के अलावा भी कोई पर्सन हो सकते हैं, चाहे वो ए और बी में से कोई हो या ए और बी के अलावा भी कोई पर्सन हो, उनको कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन के जरिए ये ऑथराइज कर सकती है। और वो शेयर जो देगी कंपनी उन्हें फॉर कैश भी हो सकता है, for consideration other than cash भी हो सकता है। आपको पता है कि शेयर दो तरह से दिया जा सकता है। फॉर कैश का मतलब कंपनी शेयर इशू करेगी, बदले में कैश मंगा लेगी, या कंपनी शेयर इशू करेगी, बदले में कैश ना मंगा के कुछ और चीज़ मंगा लेगी। कम जैसे कि बिजनेस को परचेज करेगी कंपनी और शेयर दे देगी, एसेट्स को परचेज करेगी कंपनी और शेयर दे देगी। तो इस तरीके से भी कंपनी की share capital बदल जाएगी और बढ़ जाएगी। तो एसेट्स को परचेज करना और शेयर इशू करना ये होगा consideration other than cash. Business को परचेज करना और शेयर को इशू करना ये भी होगा कंसिडरेशन अदर देन कैश। अब आइए दूसरा पॉइंट पढ़ते हैं। पहले पॉइंट में क्लॉज ए बी सी था, अब दूसरा point, the notice referred to in sub clause one A one shall be dispatch through registered post और स्पीड पोस्ट और through electronic mode to all the existing shareholders at least three days before the opening of the issue. अच्छा, अब इसमें कहा जा रहा है नोटिस जो दी जाएगी वो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू भेजी जा सकती है या स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजी जा सकती है या इलेक्ट्रॉनिक मेल के जरिए भेजी जा सकती है। ईमेल भी एक इलेक्ट्रॉनिक मोड होता है जिसके थ्रू अब नोटिस भेजी जा सकती है। किसको? एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को, जिसके बारे में बात हो रही है। और कब भेजी जा सकती है? At least three days before the opening of the issue. जब इशू को शुरू किया जा रहा है, ऑफर जिस दिन किया जा रहा है उस दिन से तीन दिन के पहले, तीन दिन पहले कम से कम तीन दिन पहले वो नोटिस भेजी जानी चाहिए रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू या स्पीड पोस्ट के थ्रू या इलेक्ट्रॉनिक चैनल के जरिए, चाहे वो ईमेल हो या कोई और इलेक्ट्रॉनिक मोड हो, उसके जरिए ये नोटिस भेजी जानी चाहिए। और इसमें नेक्स्ट पॉइंट है, nothing in this section shall apply to the increase of the subscribed capital of a company caused by the exercise of an option as a term attached to the debentures issued or loan raised by the company to convert such debentures or loan into shares in the company. क्या कह रहा है इसमें? ये तीसरी बात है। तीसरी बात यह है कि इस जो चीज़ें बताई गई अभी तक इस सेक्शन में, वो सारी चीज़ें उन लोगों पर अप्लाई नहीं होगी। किन लोगों पर अप्लाई नहीं होगी? जिनको कंपनी ने डिबेंचर्स दिया है और उसमें कोई ऑप्शन टर्म है, यानी वो डिबेंचर में एक ऑप्शन दिया था कि वो कभी फ्यूचर में चाहें तो शेयर ले सकते हैं, तो ऐसे केस में ये जो right issue है उन पर अप्लाई नहीं होगा। या कंपनी ने डिबेंचर्स इशू किया है, एक डिबेंचर होता है कन्वर्टिबल डिबेंचर, इसका मतलब ये होता है कि डिबेंचर होल्डर अगर अपनी मर्जी से चाहें तो डिबेंचर्स को शेयर में कन्वर्ट करा सकते हैं। तो ऐसे केस में भी ये right issue अप्लाई नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि कंपनी, अ, उन डिबेंचर होल्डर को ये ऑफर कर दे कि आप लोग चाहें तो इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ये right issue है। नहीं, उसमें लिखा हुआ है साफ साफ कि nothing in this section shall apply to the increase of the subscribed capital of a company caused by the exercise of an option As a term attached to the debenture issued or loan raised by the company to convert such debentures or loans into shares in the company. तो कंपनी ने अगर कभी डिबेंचर्स इशू किया हो या लोन लिया हो और उस कंपनी चाहती है कि उस लोन को बदल करके शेयर में कन्वर्ट कर दिया जाए और वो शेयर राइट शेयर हो, तो ऐसा नहीं हो सकता है। आगे बात कही गई है प्रोवाइडेड दैट, यहाँ पर आ गया कंडीशन, यानी if that the terms of issue of such debentures or loans containing such an option have been approved before the issue of such debentures. अब ये कहा जा रहा है कि लेकिन ऐसा हो सकता है कि डिबेंचर्स के इशू करने के पहले अगर इस तरह की कोई बात अप्रूव कर ली गई हो। देखिए डिबेंचर इशू आपने किया है, ऑप्शन दे रहे हैं आप, लेकिन जो जो ऑप्शन दे रहे हैं अगर ये चीज़ अप्रूव हो गई हो तब तो ये हो सकता है। वही कह रहा है कि the term of issue of such debentures और loans containing such an option have been approved, यानी अगर कंपनी डिबेंचर इशू करती है, लोन लेती है और उस कंडीशन में वो एक ऑप्शन देती है कि फ्यूचर में आप ऐसा शेयर ले सकते हैं जो हम इशू करेंगे, आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, और raising of loans by a special resolution passed by the company in the annual general meeting. तो या तो उसके पहले अप्रूव कर चुकी हो कंपनी इस बात को कि ठीक है फ्यूचर में डिबेंचर्स को हम कन्वर्ट कर देंगे, या कंपनी कोई लोन लोन रेज करती हो और वो लोन स्पेशल रेजोल्यूशन से पास हुआ हो और उसमें ये बात मेंशन हो कि फ्यूचर में इस लोन को हम लोग कन्वर्ट कर देंगे Right Shares में, तब ऐसा हो सकता है। तो ये शुरू में देखिए पहला पैराग्राफ जो है वो ये बात मना कर रहा है कि ऐसा नहीं हो सकता है, लेकिन दूसरे पैराग्राफ में कह रहा है कि कुछ कंडीशन के साथ ऐसा हो सकता है। वो कंडीशन ये होगी कि या तो ऐसे डिबेंचर्स इशू को, ऐसे लोन को पहले से अप्रूव किया जा चुका हो, या स्पेशल रेजोल्यूशन के जरिए इसको एनुअल जनरल मीटिंग में पास किया गया हो। उम्मीद करते हैं आपको इन्फॉर्मेशन यूजफुल लगी होगी। तो अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इसको सब्सक्राइब कर दें। आप मुझको फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखें, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।